हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? एक बार फिर से Anupama टीवी सीरियल के ट्विस्ट और टर्न्स लेकर मैं आप सबके सामने आया हूं। चलिए शुरू करते हैं। आप सब जानते हैं कि टीवी सीरियल Anupama में Shruti और अनुज की शादी का ट्रैक चल रहा है और लेटेस्ट एपिसोड में म्यूजिक सेरेमनी दिखाई गई थी, जहां अनुज और Shruti ने एक साथ स्पेशल परफॉर्मेंस भी दी थी। यही नहीं, इसके अलावा aadhaya ने अपनी मां Anupama को एक अच्छी मां ना होने के ताने भी मारे थे। जहां एक तरफ Anupama दोनों की शादी की तैयारी कर रही होगी, ऐसे में अनुज और Anupama की इस दूरी को देखकर फैंस भी काफ़ी नाराज़ हैं और यही सवाल वो पूछ रहे हैं कि क्या अब हमेशा के लिए अनुज और Anupama अलग हो जाएंगे। अब दोस्तों इस शो में एक बड़ा अपडेट भी सामने आया। दरअसल दोस्तों कुछ रिपोर्ट सामने आई है जिसमें ये कहा जा रहा है कि शादी वाले दिन अनुज कहीं गायब हो जाएगा, क्योंकि वो काफ़ी परेशान है कि वो Anupama को फिर से चुने या फिर अपनी बेटी की जिद को चुने, और aadhaya सब चीज़ों के लिए Anupama को जिम्मेदार ठहराएगी। Anupama भी अनुज को लेकर काफ़ी परेशान रहेगी। ऐसा कहा जा रहा है कि अनुज को फिर देविका ढूंढने लगेगी, यानी कि देविका की एक बार फिर से इस टीवी सीरियल में एंट्री होगी और वो Anupama और अनुज को कहीं ना कहीं फिर से एक साथ लाने की कोशिश करेगी। साथ ही aadhaya को भी वो, वो सच्चाई दिखाएगी कि अगर Anupama नहीं होती तो aadhaya जिंदा नहीं होती। यानी कि अब देविका aadhaya और Anupama को कैसे साथ लाएगी, ये देखने वाली बात होगी। दोस्तों शो का जो नया प्रोमो सामने आया है उसमें जज कहेंगे कि आप सभी के लिए एक बॉक्स रखा है जिसमें कि बहुत कम सामान रखा है और उसी सामान के जरिए एक नई डिश बनानी होगी। Anupama काम तो शुरू कर देती है, लेकिन इस दौरान उसको काफ़ी टेंशन आ जाती है। हालांकि अनुज उसे सपोर्ट करने के लिए वहां पर पहुंचा है। ऐसे में अनुज को देखकर Anupama भी परेशान हो जाती है। फिर Anupama कान्हा जी का प्रसाद बनाती है और तीनों जजेस के सामने लेकर आती है। हालांकि Anupama के खिलाफ रहने वाला जो जज है वो Anupama से कहता है कि ये भारत नहीं है, यहाँ इंग्लिश में बोलकर इस डिश के बारे में समझाओ। ऐसे में Anupama कुछ नहीं बोल पाती। इसके बाद अनुज भागकर वहां पर आता है और बोलता है कि क्या वो Anupama की जगह ट्रांसलेट करके उन्हें बता सकता है। ऐसे में जजेस क्या बोलते हैं ये तो आने वाले एपिसोड में पता चलेगा। इसके अलावा क्या Anupama इस राउंड में पास हो जाएगी, इसके बारे में भी आगे ही पता चल पाएगा। यानी कि क्या अनुज की मदद से Anupama ये राउंड जीतेगी या नहीं, इसे लेकर काफी ट्विस्ट बना हुआ है। ऐसे में दोस्तों Shruti और aadhaya को जब इस बारे में पता चलता है कि अनुज Anupama की मदद कर रहा है, तो इसमें इन दोनों के क्या रिएक्शंस होंगे वो देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि ये दोनों अनुज और Anupama को दूर करना चाहते हैं। ऐसे में Shruti ये सब जानकर कोई बड़ा फैसला ले सकती है या फिर जल्द से जल्द अनुज से शादी वो करेगी। फिलहाल क्या कुछ होगा, आपको क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। और साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो जरूर कीजिएगा ताकि Anupama सीरियल के लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में मैं आपको बता सकूंगा। फिलहाल के लिए इतना ही। Stay tuned, good bye.